हमारे चैनल Food with Afiya को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं Shadiyo Wala Mutton तरीका है Mutton korma बनाने का। बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, Mutton korma बहुत आसानी से बन जाता है। ये मैंने 400 ग्राम्स मटन लिया है। 2 tblspn अदरक लहसुन का पेस्ट है। ये आधी कटोरी भरकर मैंने दही लिया है। 1 टीस्पून Khash khas और 7 बादाम को मैंने पानी में भिगो कर रखा था। बादाम के छिलकों को मैंने उतार लिया है। मसालों में मैंने 1 टीस्पून तेज़ वाली Red chilli powder ली है, 2 teaspoon Kashmiri red chilli powder, 1 teaspoon हल्दी ली है, 2 टीस्पून धनिया पाउडर। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए। और 5 मीडियम साइज़ के प्याज का मैंने बिरिस्ता बना लिया है। सूखे मसालों में मैंने पाव चम्मच ज़ीरा, 3 हरी इलायची, 1 बड़ी इलायची, 12 से 15 काली मिर्चें, 4 लौंग, एक छोटा टुकड़ा Javitri का लिया है और एक छोटा सा मैंने जायफल का टुकड़ा लिया है। इसकी खुशबू काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है इसलिए मैंने थोड़ा लिया है। एक बड़े तेज़ पत्ते को मैंने तोड़ लिया है और एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है। इन सारे मसालों को हमें ग्राइंड कर लेना है जार में और दरदरा सा पाउडर बना लेना है। तो ये देखिए मैंने इसको ग्राइंड कर लिया था। बस इसी तरह का पाउडर चाहिए। अगर आपको फाइन पाउडर चाहिए तो आप वैसे भी बना सकते हैं। ये जो इलायची के छिलके हैं इनको आप इसके साथ भी डाल सकते हैं और अगर नहीं डालना चाहते तो आप निकाल के फेंक दीजिए। अब बिरिस्ता, बादाम और Khash khas और दही, इन तीनों का हमको पेस्ट बना लेना है जार में डालकर। अब Khash khas और बादाम जो हमने भिगो कर रखे थे वो डाल देंगे इसमें। आधा कटोरी दही डाल देंगे।
इनको स्मूथ हमें ग्राइंड कर लेना है, पानी ऐड नहीं करना है। ये देखिए स्मूथ हमने इसका पेस्ट बना लिया। अब कोरमा बनाने के लिए चलते हैं। मैंने कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डाला है और दो छोटे चम्मच मैं घी डाल रही हूँ। शादियों में जो कोरमा बनाया जाता है उसमें तेल की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए मैं ज़्यादा डाल रही हूँ। अगर आप कम डालना चाहते हैं तो थोड़ा कम भी कर सकते हैं। तेल गरम हो चुका हमारा, इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट डालते वक्त आपको केयरफुली डालना है, वरना आपके हाथों पर उड़ सकता है। आप लीड से कवर भी कर सकते हो। अदरक लहसुन को हमें अच्छी तरीके से भून लेना है, इसका कच्चापन ख़त्म होने तक। अदरक लहसुन हमारा भून चुका है अच्छे से। अब इसमें मटन डाल देंगे। फुल फ्लेम पर मटन को अच्छे से हमें भून लेना है जब तक उसका कलर चेंज नहीं हो जाता। तो ये देखिए मटन का कलर चेंज हो चुका है। पाँच मिनट के लिए भुना था हमने इसको। अब ये जो हमने बिरिस्ते का पेस्ट बनाया था वो इसमें डाल देंगे। जार में थोड़ा बिरिस्ता रह गया था तो मैं उसमें पानी डालकर वो भी ऐड कर दे रही हूँ। इनको भी भून लेना है हमें फुल फ्लेम पर। अब इसमें सूखे मसाले ऐड कर देंगे। ये जो गरम मसाला पाउडर हमने बनाया था, ये वन टीस्पून भरकर मैं इसमें डाल रही हूँ, ये पूरा नहीं डालना है। इसको भून लेंगे हम। जितना अच्छा आप मटन को भूनोगे मसालों में, उतना ही अच्छा आपका कोरमा बनकर रेडी होगा। ये देखिए तेल ऊपर आ चुका है, मसाला हमारा अच्छे से भून चुका है। अब इसमें पानी ऐड करूँगी मैं एक गिलास।
मैं इसको कढ़ाई में बना रही हूँ। अगर आप प्रेशर कुकर में बनाना चाहते हैं तो फुल फ्लेम पर एक सीटी और मीडियम फ्लेम पर तीन सीटी ले लें, आपका मटन गल जाएगा। पर कोरमे को पतीले में ही बनाया जाता है क्योंकि वो जितना पकता है उतना उसका टेस्ट बढ़ता जाता है। इतनी थिकनेस हमें रेडी चाहिए कोरमे की, देख सकते हैं आप। तो मैं इसमें और एक गिलास पानी ऐड करूँगी क्योंकि मटन को गलने के लिए टाइम लगेगा, तो पानी भी ज़्यादा लगेगा इसमें। तो टोटल हमने टू, दो गिलास पानी डाला है इसके अंदर। इसको मिक्स कर दिया हमने, इसको कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर पकने देंगे। सॉरी, मैं सौंफ का पाउडर डालना भूल गई थी इसमें, तो मैं इस वक्त वन टीस्पून सौंफ का पाउडर डाल रही हूँ। सौंफ को मैंने थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लिया था और उसको ग्राइंडर में मैंने फाइन पाउडर बना लिया था, तो वन टीस्पून मैं ये इसमें ऐड कर रही हूँ। अब इसको कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर फिफ्टी मिनट्स के लिए पकने देंगे। तो ये देखिए फिफ्टी मिनट्स हो चुके हैं। माशाल्लाह हमारा कोरमा बहुत ही अच्छा दिख रहा है, लुक वाइज भी बहुत अच्छा है। पूरे घर में खुशबुएँ आ रही है, बिल्कुल वैसी ही जैसे शादियों में कोरमा बनता है उसी तरीके की खुशबू आ रही है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको और बहुत ही इजी रेसिपी है, बहुत ही आसान तरीके से बनाया हमने। जो बाहर भटियारे बनाते हैं कोरमा, वो लोग ज़्यादा तामझाम नहीं करते, इसी तरीके से बनाते हैं। ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है, बस इसी तरह की थिकनेस चाहिए। ये ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा। तो कोरमा हमारा बन चुका है, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। अब हम Butter naan बनाने की तैयारी कर डो गूंद लेते हैं। ये मैंने तीन कटोरी मैदा लिया है, वन टीस्पून शक्कर ली है, two pinch of baking soda और वन टीस्पून बेकिंग पाउडर लिया है। हम विदाउट ईस्ट बनाने वाले हैं इसको। टू टीस्पून मैं इसमें दही ऐड करूँगी। दही, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा तीनों मिलकर जब रिएक्ट करते हैं तो हमारा डो एकदम स्मूथ बनकर तैयार होता है और उससे नान हमारे सॉफ्ट बनते हैं। और ये एक कप मैंने दूध दिया है, थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे और सॉफ्ट डो बना लेंगे। अगर बीच बीच में लगा तो हम पानी का भी यूज़ करेंगे।
तो ये देखिए सॉफ्ट डो हमने रेडी कर लिया है। इसको सेट होने के लिए रख देंगे एक घंटे के लिए। एक घंटे हो चुके हैं, हमारा डो सेट हो चुका है, ये और सॉफ्ट हो चुका है। अब इसको निकाल लेंगे बाहर। इस पर मैदा डस्ट करेंगे। मैदा डस्ट करने के बाद थोड़ा सा इसको मल लेना है, फिर इसके पार्ट कर लेने हैं। जितने भी साइज़ का आपको नान चाहिए उस साइज़ से आप इसके हिस्से कर सकते हैं। बहुत ही इजीली बन जाता है घर में और बहुत ही टेस्टी होता है खाने में। हमें tandoor की भी ज़रूरत नहीं है, हम तवे पर ही इसको बहुत अच्छी तरीके से बना सकते हैं। तो ये मैंने एक पेड़ा ले लिया है, इसको बेल लेना है हमको। चारों तरफ से प्रेशर आपको एक जैसा डालना है, कहीं से मोटा कहीं से पतला नहीं करना है, वरना नान आपकी अच्छी नहीं बनेगी। तो इतना मोटा रखा है मैंने इसको। ये मैंने सफ़ेद तिल ली है, अगर आपको काली तिल लेना है तो आप वो भी ले सकते हैं। और ये बटर लिया है मैंने, ये हरा धनिया लिया है मैंने चॉप करके, इसको डाल देंगे इसमें। अगर आप नहीं डालना चाहते तो मत डालें, पर हरा धनिया डालने से इस नान का टेस्ट बढ़ जाता है। और थोड़ी तिल डाल देंगे और इसको दबाते हुए रोल कर देंगे ताकि तिल और हरा धनिया चिपक जाए इसके ऊपर।
तो इसकी साइड को हम पलटी कर लेंगे और इस पर पानी का अच्छा अमाउंट लगाना है, हाथों की मदद से लगा लीजिए और अगर आपके पास ब्रश है तो ब्रश की मदद से भी लगा सकते हैं आप। चारों किनारियों पर, बीच पर अच्छे से आपको पानी, ज़्यादा पानी का यूज़ करना है, तभी आपका नान तवे पर चिपकेगा। नॉन स्टिक तवा आपको बिल्कुल नहीं लेना है, वरना आपकी नान उस पर नहीं चिपकेगी। कोई भी पुराना तवा या एल्यूमिनियम का तवा आप ले सकते हैं कि जिस पर आपकी नान चिपक जाए। तो मैंने लो फ्लेम पर इसको गरम कर लिया था तवे को। अब इस पर नान को रख देंगे आहिस्ते से। नान को मैंने रख दिया है। लो फ्लेम पर इसको बबल्स आने तक पकने देंगे। ये फूलने लगेगी तो समझ जाइए कि आपकी नीचे वाली साइड पक चुकी है। तो ये देखिए बबल्स आना शुरू हो गए, फूल रही है, पक चुकी है नीचे की साइड। अब गैस की फ्लेम को हाई कर देना है और तवे को पलटी करके इसको चारों तरफ से सेक लेना है जब तक इस पर कलर ना आ जाए अच्छा ब्राउन। तो ये देखिए नान हमारी माशाल्लाह बहुत अच्छी बनकर रेडी हो गई है। अब इसको निकाल लेंगे हम। बिना tandoor के हमने बनाया है और बहुत ही अच्छी बनी है। देख सकते हैं आप पीछे से कलर भी बहुत अच्छा आया है इसका, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम बाहर से लाते हैं। अब दूसरी वाली भी मैंने रख दी है, इस पे भी देखिए बबल्स आ गए हैं। तीन चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाना है आपको। जब ये फूलने लगे थोड़ी थोड़ी तो गैस की फ्लेम को हाई करके तवे को पलटी कर दीजिए और सेक लीजिए इसको। तवे को आपको घुमाते रहना है, हर साइड से सेक लेना है। तो ये देखिए दूसरी भी नान हमारी बनकर रेडी हो गई है। अब इस पर बटर लगा लेंगे हम, इसको निकाल लेंगे बाहर। तो सारी नान हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। अब Butter naan है तो बटर का अमाउंट भी आपको ज़्यादा ही रखना है। जब आप एक एक नान उतारोगे तवे पर से तो तभी गरम गरम में आपको बटर लगा लेना है ताकि ये मेल्ट हो जाए और अच्छे से चारों तरफ लग जाए।
तो ये देखिए हमारी सारी नान बनकर रेडी हो चुकी है, बहुत ही अच्छी। ये देखिए कितनी सॉफ्ट, हमने इसको विदाउट ईस्ट बनाया है तो भी ये बहुत ही सॉफ्ट बनी है और बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। आप एक बार इसे बनाओगे तो बाहर की भूल जाओगे और बार-बार इसे ही बनाकर खाओगे। अब हम डिश आउट कर लेते हैं हमारे कोरमे को और नान को। तो ये देखिए हमारा शादियों वाला कोरमा और Butter naan बनकर बिल्कुल रेडी है। बहुत ही अच्छा कलर आया है, लुक आया है हमारे कोरमे का और खाने में भी बहुत ही टेस्टी है ये। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे तरीके से। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।